Himachal पथ परिवहन निगम की बसों की बदहाल हालत का वीडियो आए दिन किसी न किसी कारण से सोशल मीडिया पर वायरल होता ही रहता है। ऐसा ही एक मामला नालागढ़ डिपो की बस का भी सामने आया है, जिसमें वायरल वीडियो में नालागढ़ डिपो की बस की छत से पानी टपक रहा है। आज मंगलवार सुबह से ही बस की छत से टपकते बारिश के पानी का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। मिली जानकारी के अनुसार नालागढ़ डिपो की बस, जिसका रूट नालागढ़ बगेरी से चंडीगढ़ का है, आज सुबह जैसे ही बारिश होने लगी तो निगम की बस की पिछली सीटों पर छत से बारिश का पानी टपकने लगा। इससे यात्रियों को सीट पर बैठने में परेशानी का सामना करना पड़ा। बस में टपक रहे पानी का एक यात्री ने वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। नालागढ़ से चंडीगढ़ जा रही बस मंगलवार सुबह जब बगेरी से सवारियां उठाने पहुंची तो बारिश हो रही थी, जिसके चलते बस की पिछली सीटों पर छत से पानी टपकने लगा और यात्रियों को खड़े होकर ही चंडीगढ़ तक सफर करना पड़ा। बस सवार यात्रियों का कहना था कि लंबी दूरी के लिए सही बसें भेजी जाएं, जिससे यात्रियों को किसी प्रकार की तकलीफ का सामना ना करना पड़े। वहीं HRTC बस की एक और वीडियो भी सामने आई है, जिसमें सुबह के समय लोगों को जान जोखिम में डालकर बस में सवार होना पड़ रहा है। वीडियो में HRTC बस में लोग बस के दरवाजों पर लटक कर बस में सवार होने को मजबूर हैं। ये वीडियो भी नालागढ़ क्षेत्र के दभोटा गांव का बताया जा रहा है, जहां इस रूट पर बसों में कमी के चलते लोगों को ये जोखिम उठाना पड़ता है, जिससे बस के साथ हादसा होने का खतरा भी बढ़ जाता है। उधर HRTC नालागढ़ डिपो के क्षेत्रीय प्रबंधक हरपाल सिंह ने कहा कि उनके ध्यान में भी ये वीडियो आया है और इस बस के बारे में जानकारी ली गई है, जिसमें ये पता चला है कि ये बस काफी पुरानी है और इससे पहले भी उनके समक्ष इस प्रकार की दिक्कतें सामने आई थी। उन्होंने कहा कि एक महीने के भीतर इन गाड़ियों की नीलामी की जा रही है और इस बस की भी नीलामी होगी। इसकी छत लीक हो रही है, जिससे काफी खर्चा आएगा, पर यह बस खराब हो चुकी है, इसलिए रिपेयर नहीं करवाई जाएगी। साथ ही ओवरलोडिंग के संदर्भ में उन्होंने कहा कि ये समस्या सुबह के समय आ रही है, जिस समय लोग अपने कार्यस्थान के लिए निकल रहे हैं। जल्द ही ऊना और रोपड़ के कुछ रूट्स पर नई बसें लगवा दी जाएंगी, जिससे ओवरलोडिंग कम होगी।
हाँ, ये नहीं, मैंने भी, मेरे ध्यान में भी आया है। मैंने अभी अभी आप जब वीडियो देखा तो मुख्य को बुलाया था कि ये गाड़ी क्या बात है, इसकी छत क्यों लीक हो रही है। तब जब ये गाड़ी का नंबर देखा गया तो गाड़ी काफ़ी पुरानी है और इससे पहले भी ध्यान में आया था कि गाड़ी ये के छत लीक हो रहा है, लेकिन जैसे ही अभी एक महीने के अंदर अंदर हमारी गाड़ियों की नीलामी की जा रही है, उसमें ये गाड़ी नीलाम होनी है, इसलिए इस गाड़ी का छत रिपेयर नहीं कराया करवाया, क्योंकि छत रिपेयर करने पर काफ़ी खर्चा होगा, लग लगभग पचास साठ हज़ार रुपया खर्चा होगा और ये गाड़ी कुछ ही दिनों में खड़ी कर दी जाएगी और इसको कंडम किया जा रहा है। ओवरलोडिंग, हाँ, ये भी देखा गया कि सुबह जो बसें ड्यूटी टाइम में आती है और स्कूल टाइम में आती है, उसमें एक दो बस में ओवरलोडिंग है। दिन में तो ज़्यादा ओवरलोडिंग नहीं है, लेकिन एक दो बस जो सुबह सुबह आती है ऊना से या कीरतपुर साइड से, उसमें ओवरलोडिंग है।
जल्द ही इसमें कोई एडिशनल बस लोकल लगाई जाएगी ताकि ओवरलोडिंग को कम किया जाए। जी जी, ये सुबह सिर्फ सुबह के टाइम ही जो अर्ली बसें ड्यूटी टाइम या स्कूल टाइम में आती है, एक दो बस रोपड़ से भी ओवरलोडिंग होती है, लेकिन रोपड़ में तो ज्वाइंट टाइम टेबल होता है वो, क्योंकि हम पीआरटीसी की हरियाणा की सीटू की बसें चलती है, उसमें तो अलग बात है। लेकिन जो भरतगढ़ में दभोटा में ओवरलोडिंग है, इसके लिए हम जल्दी ही एक लोकल बस लगाएंगे ताकि ये लोग ओवरलोड को ख़त्म किया जा सके।
नालागढ़ से सुरेंद्र सोनी की रिपोर्ट।